Hey everyone, this is Shweta, welcome to UPSC वाला। वापस आ गए हम आपके लिए एक नया सेशन लेके और आज की क्लास से स्टार्ट करने जा रहे हैं हम हमारे आ, एक इंपॉर्टेंट बुक सीरीज जिसमें हम इलेवेंथ क्लास की ncert जो art and culture की उसे हम कवर करेंगे। पहले हम nitin singhania बुक को देखने वाले थे लेकिन आ, उसको करने में थोड़ा सा समय लगेगा और अभी हमारा एग्जाम काफ़ी पास है, 26 मई प्रीलिम्स एग्जाम है। तो सबसे पहले हम ncert बुक को कवर कर लेते हैं ताकि एक एक बेसिक जो है हमारा फाउंडेशन वो हो जाए। उसके बाद से हम उस बुक को पूरा तो नहीं लेकिन हाँ उसके कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स जो है वो मैं आपको कवर कराऊंगी art and culture में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज के सेशन को। जो हमारी बुक है इलेवेंथ क्लास की, उस बुक का नाम है भारतीय कला का परिचय। तो ये बुक जो है वो आपको फॉलो करना है। कई बच्चे बोलते हैं कि मैम क्लास के बाद क्या बुक पढ़ना जरूरी है? बिल्कुल जरूरी है, ठीक है। बुक की सारी चीजें मैंने आपको क्लास में करा दी, सब कुछ मैंने आपको समझा दिया, ओवरव्यू दे दिया, लेकिन फिर भी जो हम खुद देखते हैं सामने से, जो हम खुद पढ़ते हैं और जो खुद सुनते हैं वो अलग चीज होती है, ठीक है। तो उसमें आपका एक कंसेप्चुअल क्लैरिटी अलग लेवल का डेवलप होता है। आप कहीं से किसी इंसिडेंट के बारे में कोई स्टोरी सुनो और किसी इंसिडेंट के बारे में कोई चीज़ देखो, खुद देखो जाकर, तो उन दोनों में डिफरेंस हो जाएगा। क्या पता आपको देखकर कुछ और समझ में आए चीज़ें, कुछ और गहराई से। तो इसलिए किताब पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और जब आप क्लास ले लेते हैं तो बेनिफिट ये होता है कि आपको टॉपिक की समझ है, आपको चैप्टर के बारे में पता है, अब आप फटाफट पढ़ते जाएंगे और चीज़ें आपको क्लियर होते जाएंगे, ठीक है। तो किताब पढ़िए, वो ज़रूरी है। रीडिंग स्किल डेवलप करिए, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर बनना है, बहुत सारे आगे आपको पेपर्स पढ़ने होंगे, काफ़ी काम करना है, तो अभी से अपना रीडिंग स्किल जो है, हैबिट जो डेवलप करिए। UPSC क्या करा रहा है आपको, ट्रेनिंग ही तो दे रहा है कि पहले से पढ़ने की जो है आ, अपनी काबिलियत बढ़ाओ, ठीक है। बाकी ये हमारा बैच है, जो भी बच्चे इंटरेस्टेड है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के एग्जाम के लिए प्लान मैनर में प्रिपरेशन, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमारे पास कुछ रिवीजन जैसा नहीं है, डायरेक्ट हम हमारे बुक पर आते हैं। बुक का नाम है भारतीय कला का परिचय। इसमें छोटे छोटे से चैप्टर है, तीन तीन पेज, चार चार पेज के, तो हम आराम से ही करेंगे। art and culture एक ऐसा सब्जेक्ट मैं बोलूंगी, हिस्ट्री का ही पार्ट है, एक ऐसा टॉपिक है जिसको हमें बहुत ही पेशेंटली करना चाहिए और इसको रटना नहीं है। art and culture जो हमारे इंडिया का कल्चर है, आर्ट है, उसको समझना है, ठीक है। उसकी उस पर समझ विकसित करनी है। जितना ज़्यादा आप ऑब्जर्वेशन करेंगे ना, उतना इन चीज़ों को समझेंगे, ठीक है। और जितना समझेंगे उतना अच्छा इसको आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, बता सकते हैं, ठीक है। तो बस इसको थोड़ा थोड़ा ही पढ़ते हुए चलना है, एक दिन में पूरा पढ़ने वाली चीज़ ये नहीं है।
सुंदर तरीके से पढ़ेंगे। जो पहला चैप्टर है इस बुक का वो सीधे बोल रहा है प्राग ऐतिहासिक शैल चित्र। फर्स्ट चैप्टर जो है वो स्टार्ट कर रहा है किससे? प्राग ऐतिहासिक शैल चित्र। तो चैप्टर कह क्या रहा है पहले हम इसके नाम से समझ लेते हैं। शैल मतलब होता है पत्थर, चित्र तो सबको पता है। तो पत्थरों पर जो बनाई गई चित्रकारी है वो इस चैप्टर में बताया जा रहा है। और पत्थरों पर बनाई गई चित्रकारी भी हमारे देश का एक क्या है, कला है, अलग लेवल की, ठीक है। तो वो जो पत्थर मतलब गुफा हो गई या अन्य पत्थर की चीजों पर जो चित्रकारी की गई थी उसके बारे में तो हमें पढ़ना है, लेकिन एक टाइम पीरियड बता रहा है कौन से टाइम पीरियड के हम पत्थर की चित्रकारियों को पढ़ेंगे, प्राग ऐतिहासिक काल। तो जो स्टूडेंट ऑलरेडी मेरी एंशिएंट हिस्ट्री की सीरीज को फॉलो करके आए होंगे उनको पता होगा इस टाइम पीरियड के बारे में। मैंने आपको बताया था कि जो प्राचीन भारत का इतिहास है या जो एंशिएंट हिस्ट्री है, इस प्राचीन इतिहास को आप इसके सोर्सेज के बेस पे, इसके आ, आ, जो भी स्रोत है उन आधार पे प्राचीन भारतीय इतिहास को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। फर्स्ट जिसे बोला जाता है प्रागैतिहासिक काल, ठीक है। दूसरा जिसे बोला जाता है आद्य ऐतिहासिक काल, और तीसरा जिसे बोला जाता है ऐतिहासिक काल, ठीक है। अब ये तीन टाइम पीरियड में क्या डिफरेंस था? प्रागैतिहासिक वो टाइम पीरियड जिसके बारे में हमें कोई भी लिखा पढ़ी साक्ष्य नहीं मिले हैं, ठीक है। इस टाइम पीरियड के बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन मिलती है किससे, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस या फिर इसे कहा जाता है पुरातात्विक साक्ष्यों से सारी जानकारी मिलती है, ठीक है। आद्य ऐतिहासिक उस समय को कहा जाता है जिस समय हमें पुरातात्विक साक्ष्य यानी भौतिक वस्तुओं के साथ साथ लिखित अवशेष भी मिलते हैं, लेकिन लिखित अवशेष किसी वजह से यूज नहीं किए जा सके हैं या संदेहास्पद है या पढ़ा नहीं जा सका है, तो इस वजह से इसको हम आद्य ऐतिहासिक कहते हैं। एंड द लास्ट वन ऐतिहासिक 600 बीसी के बाद का सारा टाइम पीरियड जब लिखा पढ़ी वाली चीजें मिल रही हैं उसका हम यूज करें हिस्ट्री को लिखने में, और पुरातात्विक साक्ष्य दोनों का प्रयोग हो रहा है, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि प्राग ऐतिहासिक वो टाइम पीरियड जब लोग लिखने की कला नहीं जानते थे, केवल ऑब्जर्वेशन के बेस पर हमने उस टाइम पीरियड के बारे में बताया है। उस टाइम पीरियड में हमें ऐसे शैल चित्र मिले हैं और उन शैल चित्रों के बारे में हमें फर्स्ट चैप्टर में इंट्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। प्राग ऐतिहासिक काल जो है इसमें इतिहास का कौन सा पोर्शन कवर होता है? प्राग ऐतिहासिक काल पुरातात्विक साक्ष्य वाला काल पाषाण काल के नाम से जाना जाता है, या फिर आप इसको बच्चों स्टोन एज कहते हैं। पाषाण काल या स्टोन एज जब ह्यूमंस का बेस्ट फ्रेंड स्टोन होता है, स्टोन्स का ही हम यूज करते हैं अपने सर्वाइवल में, और स्टोन टूल्स जो बना रहे थे उसमें जो चेंजेस आए थे उसके बेसिस पे हमने इस टाइम पीरियड को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर रखा था, पैलियोलिथिक, मीजोलिथिक, नियोलिथिक, पूरा पाषाण, मध्य पाषाण और नव पाषाण। और आगे जब फर्स्ट मेटल इंट्रोड्यूस्ड हुआ तो हमने बोल दिया चालकोलिथिक या फिर इसे कहा ताम्र पाषाण। तो यहाँ तक तो सभी को समझ में आ गया होगा। चैप्टर में क्या बोल रहे हैं कि इस टाइम पीरियड के बारे में पाषाण काल के जो लोग थे ना, आदि मानव से मानव बनने वाले जो लोग थे, दो लाख से लेकर तीन हज़ार ईसा पूर्व तक का जो टाइम पीरियड था, उस काल के जो लोग थे उनके द्वारा ये बनाया जा रहा था शैल चित्र, पत्थरों पे चित्रकारी की जा रही थी। तो ये जो पत्थरों पे चित्रकारी की जा रही थी, इन चित्रकारी के नमूनों को देखेंगे, कहाँ कहाँ ये इंडिया में पाए जा रहे हैं, किस तरीके के रंगों का प्रयोग कर रहे हैं, किस तरह की चित्रकारी कर रहे हैं, इनकी जो क्रिएटिविटी है उसमें ये किन चीजों को ला रहे हैं, किन की चित्रकारी कर रहे हैं, ये सब बेसिकली इस चैप्टर का मोटिव है। अभी आपको वर्ड टू वर्ड रटने का जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ एक कंसेप्ट जो है, फाउंडेशन है, वो यहाँ से अपना तैयार कर लेना है कुछ थोड़े बहुत फैक्ट्स के साथ में, ताकि आप इसको जस्टिफाई कर सके। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया? एक मिनट, चलिए तो अभी बढ़ते हैं आगे इसी चैप्टर में क्या बोलना चाह रहे हैं फटाफट देखते हैं। आ, सबसे पहले बोलता है राइटर, यहाँ पर छोटा सा सुंदर सा चैप्टर है। <coughs> सबसे पहले बोलता है राइटर, वह काल जिसके लिए ना तो कोई पुस्तक ना ही कोई लिखित दस्तावेज उपलब्ध होते हैं, उसको हम प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। ये तो अब आप भी बता देंगे कि जिस टाइम पीरियड के बारे में सारी चीजें हमें ऑब्जर्वेशन से पता लगती है उसको हम प्राग ऐतिहासिक या फिर प्री हिस्टोरिक टाइम पीरियड के नाम से जानते हैं। ऐसे काल की जानकारी के लिए हमें किस पे डिपेंड रहना रहता है? जब वो लोग लिखना पढ़ना नहीं जानते थे और आज से दो लाख साल पहले, आज से पांच हजार साल पहले, है ना, कि का वो टाइम पीरियड है लास्ट, तो उस दो लाख से पांच हजार साल पहले क्या घटना हो रही है उसको हमें कैसे पता लग रहा है? तो बोल रहे हैं कि ऐसे काल की जानकारी के लिए विभिन्न स्थलों की खुदाई की गई है ना, एक्सकेवेशन किया गया, जो भी टीले हमें मिल रहे हैं हमारे देश में, इंडिया में, उनकी हमने खुदाई की। और जब इंडिपेंडेंस नहीं मिला था तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट यानी कि पाकिस्तान वाला हिस्सा भी हमारे पास था, तो जब हमने उन टीलों की खुदाई की तो खुदाई करने पे हमें क्या मिले, नीचे से इस तरह के एविडेंसेस मिले, बड़े-बड़े नगर मिल रहे हैं, है ना, तो उनने हमने इंडस वैली सिविलाइजेशन कर दिया। उसके आगे खुदाई की तो नीचे हमें बहुत सारे अवशेष मिल रहे हैं, पत्थरों के औजार मिल रहे हैं जिसको हमने पाषाण काल के रूप में जाना। तो ऐसे टाइम पीरियड के बारे में जो भी जानकारी है वो एक्सकेवेशन या खुदाई से मिल गई, जहां से पुराने औजार मिलते हैं, जहां पर हमें मिट्टी के बर्तन मिलते हैं, जहां पर आवास स्थल मिले, यानी कि ये घर तो नहीं बनाते थे पहले, पैलियोलिथिक वाले या मीजोलिथिक वाले, लेकिन हाँ ये लोग गुफाओं में रहते थे। तो वो जो गुफा जहाँ पर रहेंगे, अगर कोई कहीं रह रहा है तो अपने कुछ साक्ष्य तो छोड़ेगा ना। तो वहां पर आग जलाते थे, उसकी राख पड़ी हुई है, पत्थरों के औजार पड़े हुए हैं। तो ऐसी जगह जहां पर ये सब चीजें मिल रही है, यानी वो उनके रहने के स्थान के रूप में यूज होता था। तो हमने खुदाई की, खुदाई से हमें क्या क्या मिल रहा है? खुदाई से हमें मिल रहा है पुराने औजार, पत्थरों के, मिट्टी के बर्तन मिल रहे हैं, इनके रहने वाले जगह मिल रहे हैं, और उस काल के मनुष्य और जानवरों की हड्डियों के अवशेष मिल रहे हैं, है ना। तो ये भी क्या है, पुरातात्विक साक्ष्य है। और गुफाओं की दीवारों पर खींची गई आकृतियां भी मिल रही हैं, तो ये भी एक एविडेंस है। और वो जो आकृति मिल रही है, उन आकृति मतलब उन्होंने गुफाओं के दीवार पर कुछ कुछ चित्रकारी की है। और चित्रकारी आप किस चीज की करेंगे? जो आपके आसपास घटित हो रहा है वही तो आप ऑब्जर्व कर रहे हो, उसी की तो आप चित्रकारी कर रहे हो, है ना। तो ये जो गुफाओं की दीवारों पर चित्रकारी की गई वो हिस्टोरियंस के बहुत काम आया, आर्कियोलॉजिस्ट जो थे उनके बहुत काम आया। उन्होंने उसको ऑब्जर्व करा, देख रहे हैं कि अच्छा ये दिखा रहे हैं कि हिरन दौड़ा, उसके पीछे लोग आ, आ, क्या बोलते हैं, आ, अपने औजार लेके भाग रहे हैं, यानी ये लोग शिकारी थे, शिकार करते थे। महिलाएं ये काम कर रही हैं, दिखा रहे हैं, पुरुष ये काम कर रहे हैं, दिखा रहे हैं। तो चित्रकारी के थ्रू ये उस समय की सोसाइटी को समझने का कोशिश करते कौन? हिस्टोरियंस या फिर जो पुरातत्वविद होते हैं। तो अब बस ये राइटर यही बोलता है कि ये जो प्रागैतिहासिक काल है, उस प्रागैतिहासिक काल में हम चीजों को ऑब्जर्व करते हैं और उसी ऑब्जर्वेशन का एक ये भी मीडियम बनता है, क्या? शैल चित्र। उस समय में बहुत सारे गुफाओं पर चित्रकारी दिखती है। जब मनुष्य की बुनियादी जरूरतें पूरी होने लगी तो वो अपने विचारों तथा मनोभाव को अभिव्यक्त करने का प्रयास करने लगे। जब खाली रहोगे तभी तो अभिव्यक्ति करोगे, मतलब आपके पास टाइम ही नहीं, आपके पीछे शेर पड़ा हुआ है, तो आप क्या बोल सकते हो शेर को, रुक भाई मुझे चित्र बनाना है? नहीं, मतलब आपके जब आपकी सर्वाइवल की बात आएगी एकदम, तो आप क्या करोगे? आप बिजी हो, आप अपनी जान बचा रहे हो, इस पेड़ से उस पेड़ दौड़ रहे हो, आपको भूख लगी है, खाना ढूंढ रहे हो, बारिश हो रही है, छुपने की जगह ढूंढ रहे हो, ठीक है। लेकिन जब आप थोड़े से स्टेबल हो जाओगे, जब आपको आपके पत्थर के औजार बनने लगेंगे, आप आग जलाना सीख जाएंगे, आप गुफा में शरण लेना सीख जाएंगे, तो एक टाइम ऐसा आएगा जब थोड़ा सा आपको खाली समय मिलेगा। जब खाली समय मिलेगा तो आप कहोगे क्या करें हम, तो हम क्यों ना चीजों को ड्रॉ करें। देखा है, छोटे होते हैं हम तो हमारी जो स्कूल की टेबल होती है उसमें बहुत सारे बच्चे दिल बना देते हैं, तीर खींच देते हैं, ये क्या होते हैं अभिव्यक्ति छोटे लेवल की, कुछ फूल बनाते रहते हैं कॉपी में, तो ये सब चीजें। और छोटा बच्चा पेंसिल पकड़ाओ ना उसको तुरंत अभिव्यक्ति करने लग जाएगा दीवार पे, एक एक साल के, दो दो साल के बच्चे। तो बस यहाँ पर यही बोल रहा है कि जब पाषाण काल में मनुष्य की बुनियादी जरूरतें पूरी होने लगी तो वो अपने विचार और मनोभाव को अभिव्यक्त करने लगा, एक्सप्रेस करने लगा।
और वही अभिव्यक्ति हमें इस तरह की चित्रकारी के रूप में मिलती है। पता नहीं आपको कितना शो हो रहा है, लेकिन अगर दिख रहा है तो आप देखिए कितने अच्छे तरीके से इनकी चित्रकारी चल रही है। कलर्स का यूज करें, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के नेचुरल कलर्स का यूज करें, वो भी ऐसे कलर्स जो कि आज तक सुरक्षित है। मतलब आज तक भी आप जाइए इन गुफाओं के शैल चित्रों को, इन इन शैल चित्रों को देखिए तो आपको ऐसे कलर्स दिखाई देते हैं ना। तो नेचुरल है लेकिन बहुत ही स्थायी था जो आज तक बचा हुआ है। प्रागैतिहासिक चित्रकारियां दुनिया के अनेक भागों में पाई गई हैं। अब दुनिया को किस कंटेक्स्ट में बोल रहा है कि ये जो टाइम पीरियड है ये सब जगह आया होगा, भारत में ही नहीं, हर जगह विश्व में पहली बार मनुष्य का उद्भव हुआ होगा, वो इसी तरह पत्थरों से चीजें बनाना सीखा होगा। तो हर जगह ही विश्व में हमें ये चरण दिखाई देता है और हर जगह इसी तरह के लोगों ने एक्टिविटी की, वही पत्थरों की चित्रकारियां हमें विश्व में अनेक जगह पर दिखाई देती हैं, जिसको आप बोल रहे हैं कि दुनिया के अनेक भागों में प्रागैतिहासिक चित्रकला। प्रागैतिहासिक चित्रकला बोलेगा आप समझ जाएंगे ना, पाषाण काल वाली जो शैल पर चित्रकलाएं बनाई गई उसकी बात कर रहा है। उत्तर पुरा पाषाण काल तक आते आते मनुष्य के कलात्मक क्रियाकलापों में भारी वृद्धि हुई। तो जब आप art and culture पढ़ेंगे तो आपको एंशिएंट हिस्ट्री की अच्छी समझ होनी चाहिए, इसीलिए हमने एंशिएंट हिस्ट्री सबसे पहले कंप्लीट किया। हमने क्या पढ़ा था एंशिएंट हिस्ट्री में कि पूरे के पूरे पाषाण काल को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। पहला जिसे आपने बोला पूरा पाषाण काल या पैलियोलिथिक, ठीक है। दूसरा जिसे आपने बोला मध्य पाषाण काल या फिर मेसोलिथिक, तीसरा जिसे आपने बोला नव पाषाण काल या फिर नियोलिथिक। ओके, पूरा पाषाण काल में हम पत्थरों के जो स्टोन ओरिजिनल टूल्स होते थे रॉ फॉर्म का ही ऑलमोस्ट यूज करते थे, थोड़े बहुत चेंजेस के साथ। मध्य पाषाण काल में माइक्रोलिथ पत्थर के छोटे टूल्स ये चल रहे थे, ये और इंट्रोड्यूस हो गया। नव पाषाण काल में हमने स्टोन टूल्स को पॉलिश करना यूज स्टार्ट किया। पूरा पाषाण काल के भी तीन टाइम पीरियड, पहला जिसको बोलते हैं हम निम्न पूरा पाषाण काल या फिर इसको लोअर पैलियोलिथिक कहा जाता है। दूसरा जिसे आप बोलते हैं मध्य पूरा पाषाण काल या फिर इसे मिडिल पैलियोलिथिक कहा जाता था। तीसरा जिसे बोलते हैं उच्च पूरा पाषाण काल या फिर इसे अपर पैलियोलिथिक बोला जाता था। ये वो टाइम पीरियड था जब पत्थर का ओरिजिनल फॉर्म यूज करें। इस टाइम पे पत्थर पे पत्थर मार के फ्लेक्स निकाल रहे हैं, इस टाइम पे पत्थर पे पत्थर मार के उसके और पतले पतले ब्लेड्स निकाल रहे हैं, ब्लेड टूल का यूज कर रहे हैं। तो बस राइटर यही बोलता है कि उत्तर पूरा पाषाण काल तक आते आते, इस टाइम पीरियड तक आते आते, पूरा पाषाण काल के अंतिम चरण तक आते आते मनुष्य की कलात्मक क्रियाकलापों में वृद्धि हुई। यानी यहां तक हमें थोड़ी सी स्टेबिलिटी दिखाई देती है। निम्न पाषाण काल में वही पीछे शेर पढ़ाई वाली स्थिति थी, मध्य पूरा पाषाण काल में थोड़ी सी स्थिति सुधरी और उत्तर पूरा पाषाण काल तक आप थोड़े से और अपने आप को स्टेबल कर पाएंगे। ठीक है, ऐसा नहीं था कि अभी आपकी लाइफ सेटल हो गई, नहीं, अभी भी आप क्या है, खाद्य संग्राहक है, कहीं कुछ पेड़ पे उग जाए वो खाकर पेट पूजा करेंगे, कहीं जानवर मिल जाए उसका शिकार करेंगे, लेकिन फिर भी इसके कंपेरेटिवली यहाँ तक थोड़े से आप स्टेबल होंगे। और अब आप क्या करेंगे, अपनी कलात्मक क्रियाविधि को, गतिविधि को बाहर निकालेंगे। ये लोग गुफाओं की दीवारों पर जानवरों के सुंदर सुंदर चित्र बनाते थे, मनुष्य व उसकी गतिविधियों के दृश्य बनाते थे, वृत्त, वर्ग, आयत जैसे अनेक ज्यामितीय आकृतियां और प्रतीक भी बनाते थे। इसका मतलब ये नहीं था कि सॉरी, इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं था कि इनको पता था वर्ग वर्ग क्या है, सॉरी वर्ग क्या है, आयत क्या है, ये कुछ इनको पता नहीं था। लेकिन हाँ ये जरूर था कि ये इस तरह की आकृति है कि छोटे बच्चे को कुछ पता होता है, ऐसे पेन पकड़ा तो गोजा गाजी कर देगा, कहीं व्रत बना दे, कुछ भी बनाएगा, उसको मीनिंग नहीं पता लेकिन वो कर रहा है। तो बोल रहे हैं कि उस टाइम पीरियड पे, इस टाइम पीरियड पे हमें क्या चीजें मिलती हैं, जानवर जिनको ये देख रहे थे, जिनका शिकार कर रहे थे, उनकी आकृतियां बना रहे हैं ये, है ना। जो भी अपनी गतिविधि थी मनुष्य की, उस तरह की चित्रात्मक आकृतियां बना रहे हैं, या फिर हमें पता लगता है कुछ भी ज्यामिति रेखा संबंधित आकृति बना रहे हैं। ओके, ये हमें उस समय पे दिखने लग जाती है चीजें जो आप यहाँ पर इमेज में भी देख सकते हैं। अब शैल चित्रों के अवशेष वर्तमान में मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और बिहार के कई जिलों में स्थित गुफाओं की दीवारों पर पाए गए हैं। ये लोकेशन लोकेट करना बहुत जरूरी है। अब लोकेशन लोकेट हम ऑलरेडी करके आए हैं। जब हम पढ़ रहे थे स्टोन एज, पूरा स्टोन एज मैंने आपको मैप के थ्रू ही कराया है जहां तक जरूरत थी। तो स्टोन एज में आपने देखा कि पूरा पाषाण काल के लोग कहाँ रहते थे, Sohan valley, Bolan valley, Gomal valley, इन सब में रहा करते थे, है ना। मध्य पाषाण काल के लोग भारत में बिखरे हुए थे, नव पाषाण के काल के लोग भी काफी कुछ भारत में बिखरे हुए थे। तो बोल रहे हैं कि ये जो शैल चित्र है ये ज्यादा हमें कहाँ से मिलते हुए दिखाई दे रहे, कुछ स्पेसिफिक स्टेट्स की बात कर रहा है। वो कौन कौन से रीजन है, बोल रहे हैं ये जो मध्य प्रदेश वाला रीजन है इसको तो अच्छे से याद करो। यहाँ पर हमें मिलती है भीमबेटका केव्स। भीमबेटका केव्स जो है वहां पे हमें बहुत सारी शैल चित्र मिलते हैं, मोर देन 500 ऐसी केव्स मिलती हैं। अभी उसका भी जिक्र आएगा, ठीक है। तो कभी आपको मौका मिले और जो एमपी के हैं, नियर बाय हैं, जाइए जाकर देखिए, उसको टच करिए, ऑब्जर्व करिए, फील करिए उस टाइम की कला आज तक आप देख पा रहे हैं। तो मध्य प्रदेश जो है उस रीजन में, दूसरा है आपका उत्तर प्रदेश, इधर आ जाइए, ये रहा आपका यूपी वाला रीजन। तीसरा है आपका आंध्र प्रदेश, इधर आइए, यहाँ पर दिखता है आपको आंध्र प्रदेश। चौथा बोल रहा है कर्नाटका, इधर आ जाइए कर्नाटका। और क्या बोल रहा है बिहार। तो ये कुछ स्पेसिफिक इसने रीजन बोल दिया। अब आपने मैप पर लोकेट कर लिया, हमारा मैप ऐसे ही बनता है। कौन कौन सा, यूपी बिहार वाला क्षेत्र हो गया, मध्य प्रदेश वाला रीजन हो गया, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश हो गया। तो कुछ ऐसे क्षेत्र है जहां से ऐसी कई सारी शैल चित्र मिलते हुए दिखाई देती है। ये कब की बात कर रहा है, पूरा पाषाण काल की बात कर रहा है, ठीक है। जो उच्च पूरा पाषाण काल है वहां पर हमें कुछ ऐसी लोकेशंस दिखती हैं जहां पर हमें चित्र मिलने चालू होते हैं। उत्तराखंड का स्पेसिफिक यहाँ जिक्र कर रहा है कि नेबरिंग स्टेट है यूपी का, उससे अलग होकर ही उत्तराखंड बना है। उत्तराखंड के अल्मोड़ा में बारेछीना मार्ग है, वहां पर शिलाश शिलाश्रयों में प्राग ऐतिहासिक काल के अनेक चित्र मिले हैं। शिलाश्रय मतलब ऐसे शैल, ऐसी गुफा जिसको आश्रय के रूप में यूज किया जाता है, रहने के लिए यूज किया जाता था, उसको शैलाश्रय कह रहे हैं। तो शैलाश्रय में प्रागैतिहासिक काल के अनेक चित्र मिले। कहाँ पर? उत्तराखंड के अल्मोड़ा का एक प्रॉपर रोड है, वहां पर जाइएगा तो आपको ऐसे शैलाश्रय मिलेंगे और उसमें चित्र मिल रहे हैं। इन चित्रों को तीन श्रेणियों में बांटा जा सकता है। ये उसकी बात कर रहा है कि वो जो पिक्चर्स मिले हैं उसको आप मोटा मोटी तीन तीन पार्ट्स में बांटोगे। अब कुछ बच्चे सोचेंगे अरे यार ये कितना इरिटेटिंग है, इरिटेटिंग नहीं है, थोड़ा सा समझ कर बस पढ़ोगे तो आपको कहानी की तरह, जैसे कोई स्टोरी बता रहा है कि अच्छा फलाना जगह पर ना ये चीजें हमें देखने को मिलती है, बस ऐसे इतना ही पढ़ना है, ठीक है। तीन पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है राइटर, उसको देख लेते हैं क्या बोल रहा है। बोल रहा है मानव चित्र, पशु चित्र, ज्यामितीय आकृतियां, ठीक है। बोल रहे हैं यहाँ पे कि हमें मानव के चित्र मिलते हैं, पशुओं के चित्र मिलते हैं और ज्यामितीय आकृति मिल रही है। तो यही तो वो ऑब्जर्व कर रहे हैं, खुद को ऑब्जर्व कर रहे हैं, जानवरों को ऑब्जर्व कर रहे हैं जिसका शिकार कर रहे हैं, और बाकी रेखाएं खींच रहे हैं। ये चित्र सफेद, काले और लाल रंगों के हैं। बोल रहे हैं ये जो पिक्चर्स हमें दिख रही है ना चित्रकारी, ज्यादातर इसमें रंग कौन से यूज हो रहे हैं? सफेद रंग, काला रंग, लाल रंग, लहरदार रेखाएं, आयताकार ज्यामिति डिजाइन और अनेक बिंदु के समूह इन चित्रों में देखे जा सकते हैं। ये कुछ बेसिक्स हैं जो बता रहा है। अब आप बस इतना मानकर चलिए कि राइटर आपको इन्फॉर्म कर रहा है कि उच्च पुरापाषाण काल के जो चित्र है वो कहाँ कहाँ पर मिल रहे हैं, वो हमने इससे देखा। उत्तराखंड का एक स्पेसिफिक इसने मेंशन कर दिया, फैक्चुअल डेटा आपको दे दिया और बोल रहे हैं कि बेसिक से थे, क्या बना रहे हैं, किन प्रकार के रंगों का यूज कर रहे हैं। इनिशियली इन बेसिक कलर्स का ये यूज करते हुए दिखाई देते हैं। इन चित्रों में एक अत्यंत आकर्षक दृश्य है जिसमें मानव आकृतियों को हाथ पकड़कर नाचते हुए दिखाया गया है। अब इमेजिन करिए, आप वही तो उकेरेंगे चित्रों में जो आप ऑब्जर्व करें। तो बोल रहे हैं कि एक ऐसी चित्रकारी मिली है, इस ये जो चित्र यहाँ पर मिल रहा है अल्मोड़ा वाले में, तो बोल रहे हैं कि हमें एक ऐसी चित्रकारी मिली है जिसमें मानव जो है ना एक दूसरे का इस तरीके से हाथ पकड़ते ना हाथ पकड़ के नाचते हुए दिख रहे हैं। कितना इंटरेस्टिंग है। पिक्चर मुझे मिला नहीं तो सारी पिक्चर्स अवेलेबल नहीं होती हैं, बस इनके हाथ जोड़ के मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ, हाथ जोड़ो इसका, ठीक है। तो इस तरह से राउंड बनाते हुए ये लोग नाच रहे हैं, हाथ पकड़ के नाचते हुए दिख रहे हैं। आज भी आपने देखा होगा बहुत सारे ट्राइबल्स, बहुत सारे ट्राइबल जब क्या बोलते हैं उनके फेस्टिवल्स होते हैं या बहुत सारे ट्राइबल्स फोक डांस होते हैं, उसमें इस तरह से डांस किया जाता है एक दूसरे को जोड़कर, है ना, पकड़कर। तो कहीं ना कहीं वहां से वो चीजें चली आ रही हैं। तो बस ये बोल रहे हैं कि ऐसे हमें कुछ पिक्चर्स मिले जिसमें इस तरह का दृश्य है जो बहुत ही आकर्षक है, यानी उस समय इस तरह की कोई एक्टिविटी करते होंगे अपने मनोरंजन के लिए।
सॉरी, नेक्स्ट क्या बोल रहा है, कश्मीर में भी ऐसे हमें दो शिलापट मिले हैं। बोल रहे हैं कश्मीर में भी ऐसे हमें दो शैल मिल रहे हैं जिसमें कुछ चित्र उकेरे गए हैं। आंध्र प्रदेश कर्नाटक की ग्रेनाइट की जो चट्टान है, आंध्र प्रदेश कर्नाटक में मिल ही रहा है ना, ये तो आपको पता ही है। तो बोल रहे हैं कि यहाँ पर हमें जो ग्रेनाइट की चट्टानें मिल रही हैं वहां से नवपाषाण का नियोलिथिक टाइम पीरियड के जो मानव थे उन्होंने चित्र बनाने के लिए बहुत ही उसको एक कैनवास की तरह यूज कर रखा है, उसको प्रॉपर स्पेस की तरह यूज किया है। यहाँ तीन स्थान बता रहा है, कुपगल्लू, पिकलीहल और टिक्कल कोटा। ये थोड़े से ध्यान रखने, ये इंपॉर्टेंट लोकेशन है, इसको आप अच्छे से ध्यान रखिए। ये जो दोनों लोकेशन है। अब आपका होमवर्क है, मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में। कई बच्चे आंसर करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, फटाफट आंसर लिखते हैं, बड़ा बड़ा आंसर लिखते हैं, दस दस लाइन का, मैडम ये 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 ये। तो बस इसी डेडिकेशन के साथ आप लोग जुड़िए, क्योंकि जब आप आंसर सर्च कर रहे होते हैं या लिख रहे होते हैं तो आपके दिमाग में सेट होता है और वो एग्जाम में डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। तो प्लीज आंसर करते रहा करिए कॉमेंट सेक्शन में। पिकलीहल, टिक्कलकोटा, इसका लोकेशन कहाँ पर है, कौन से स्टेट में, किस जगह पर है, वो मुझे बताइएगा। ऐसे बता दीजिएगा, east west north south central region में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस है आंध्र प्रदेश कर्नाटक की ग्रेनाइट की चट्टानें, जिसको प्रॉपर कैनवास की तरह यूज किया है यहाँ के उस समय के चित्रकारों ने नवपाषाण काल के। इन चित्रों के विषय क्या थे? सांड, हाथी, सांभर, चिंकारा, भेड़, बकरी, घोड़ा, शैलकृत मानव और त्रिशूल। तो ये अब यहाँ की बात कर रहे हैं, यहाँ के जो चित्र मिले ना उसमें हमें ये चीजें दिखाई दे रही हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसने बात करा किसकी, उच्च पुरा पाषाण काल की, कि वहां पर हमें थोड़े से चित्रकारी मिलती है। फिर उसने एक रेफरेंस दिया उत्तराखंड वाला, कश्मीर वाला बात किया। फिर आ गया वापस वो ग्रेनाइट की चट्टाने कहाँ के, आंध्र प्रदेश के और कर्नाटक के। यहाँ पर बता रहे हैं यहाँ पर हमें कुछ नियोलिथिक इस तरह की पेंटिंग्स, चित्रकारी, सॉरी चित्रकारी मिलती हुई दिखाई देती है और उसमें स्पेसिफिक लोकेशंस बताई और क्या दिख रहा है वो भी हमें बताया, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, नेक्स्ट बोल रहा है सबसे अधिक और सुंदर शैल चित्र मध्य प्रदेश में विंध्याचल की श्रृंखला और उत्तर प्रदेश के कैमूर की पहाड़ियों में मिले हैं। तो यहाँ पर कुछ स्पेसिफिक लोकेशन हाईलाइट किया, उत्तराखंड है, कश्मीर है, आंध्र प्रदेश है, कर्नाटक है। फिर आ गया वो मेन फोकस पे, किसकी, मध्य प्रदेश की। मैंने पहले ही बोला था कि ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है और मौका मिले कभी घूमने चाहिए तो जरूर विजिट करिए वहां पर। मध्य प्रदेश में विंध्याचल, आपको पता है ना, ब्लॉक माउंटेन है, विंध्यन और सतपुड़ा, यहीं से निकल रही है विंध्यन माउंटेन रेंज। तो बोल रहे हैं कि जो विंध्याचल की श्रृंखलाएं हैं ना, वहां पर हमें बहुत सारी ऐसी गुफाएं मिली हैं जिसपे ये चित्रकारी उकेरी गई है। दूसरा, उत्तर प्रदेश में कैमूर जो हिल्स है वहां पर भी हमें इस तरह की चित्रकारी मिल रही है। ये पूरा पाषाण और मध्य पाषाण कालीन अवशेष से भरे पड़े हैं, यानी जो पैलियोलिथिक और मीजोलिथिक टाइम पीरियड के लोग चित्रकारी कर रहे थे, ऐसी बहुत सारी चित्रकारियां हमें मिलती हुई दिखाई देती कहाँ पे, विंध्याचल और कैमूर हिल्स, जिनका संबंध मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश से।
इनमें सबसे बड़ा और दर्शनीय स्थल हमें मध्य प्रदेश के विंध्याचल की पहाड़ियों में स्थित भीमबेटका के रूप में दिखाई देता है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं भीमबेटका की, तो यह लगभग 800 ल-, स-, अ, शैलाश्रय, शैलाश्रय मज-, मौजूद है। यहाँ पर 800 शैलाश्रय सारे हमें नहीं पता है अभी, तो एक्सपेक्टेड है कि इतने हैं। इनमें से 500 शैलाश्रयों में चित्र हमें दिख रहे हैं। तो इतनी बड़ी संख्या में वहां पर हमें, अ, पाषाण काल के चित्र दिखाई देते हैं। और ये भी किस समय के दिखाई दे रहे हैं, तो पूरा पाषाण और मध्य प्रदेश पाषाण में तो भरमार हो जाती है ऐसे चित्रों की विंध्याचल और कैमूर हिल्स में। तो आई होप यहाँ तक सबके समझ में आ गया, या स्पेसिफिक लोकेशन वाइज आपको बताने की कोशिश कर रहा है, लास्ट में कंक्लूड कर लेंगे। भीमबेटका की गुफाओं की खोज, थोड़ा सा फैक्चुअल डेटा, 1957 से 58 में डॉक्टर वी ए वाकड़कर द्वारा की गई थी। इनमें उस समय की रोजमर्रा की जिंदगी की घटनाओं, ये तो फैक्चुअल डेटा है, यहाँ पर बता रहा है कि एक्चुअली उसमें मिल क्या रहा है। जब आप उन 500 शैलाश्रयों की बात करें जहाँ पे चित्रकला मिल रही है, बोल रहे हैं कि इनमें उस समय की रोजमर्रा की जिंदगी, उस समय की जो डेली टू डेली लाइफ वाला, अ, लाइफस्टाइल वाला था, उनकी घटनाओं के अलावा धार्मिक और भव्य दृश्य भी चित्रित किए गए हैं। उस समय जो एक्टिविटी चल रही थी डे टू डे लाइफ, मतलब क्या होता है, आप शिकार करने जा रहे हैं, आप भोजन का संग्रह कर रहे हैं, आप बच्चे पाल रहे हैं, नहा रहे हैं, धो रहे हैं, ये सब हो गई आपकी रोजमर्रा की जिंदगी। ओके, इसके अलावा भी वो घटनाओं को दिखा रहे हैं, धार्मिक यानी कुछ रिलीजियस एक्टिविटी शो हो रही है। ठीक है, आपको पता ही है पाषाण काल, अ, जो है, अ, यहाँ पर हमें कुछ छोटी-छोटी, अ, एव-, ऐसे एविडेंसेस मिले हैं जिसको आप बोल सकते हो कि हाँ आगे चल के, अ, जब, अ, मूर्ति वगैरह बननी चालू होगी तो कुछ स्त्री मृण मूर्तियाँ, तो हल्के फुल्के एविडेंसेस हमें दिखेंगे, या कहीं कुछ ऐसा, अ, अ, सिंदूर मिले या कुछ ऐसा नींबू मिले, कुछ भी ऐसे जो कि उसकी रिलीजियस एक्टिविटी को शो करे, ऐसे एविडेंसेस अगर दिख रहे, ऐसा करते हुए दिखा रहे हैं, तो दिखाना मतलब क्या है कि ऐसा होता होगा। तो बस यही बता रहा है कि धार्मिक गतिविधि और भव्य चित्र भी, अ, यहाँ पर चित्रित किए गए भीमबेटका में। ठीक है, भीमबेटका की शैल कला को शैली, तकनीकी और आधार के अनुसार कई श्रेणियों में बांटा जा सकता है। तो अगर हम इसको और डेप्थ में जाके ऑब्जर्व करें भीमबेटका की जो शैल चित्र है, तो ये बोल रहा है कि शैली के तौर पे कौन सी शैली का प्रयोग करा जा रहा है, किस तरह की टेक्निक्स का यूज करें वहां पे, आ, उन चित्रों की चित्रकारी में या उनके पेंटिंग में जो उसको कलर कर रहे हैं उसको उसमें, और आधार के अनुसार कई श्रेणियों में बांटा जा सकता है। रेखा चित्र और चित्रकारियों को सात कलावधियों में वर्गीकृत किया जा सकता है। अब ये सात कलावधि अगर आप लोग इंटरेस्टेड है तो आप बुक से पढ़ सकते हैं, मुझे इतना एसेंशियल नहीं लगा, फिर भी आप रीडिंग मार लेंगे, बहुत रटने की जरूरत नहीं है। बस एक डेटा बता दिया कि रेखा चित्र और चित्रकारियों को हम सात कलावधियों में बांट सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बोल रहा है उत्तर पूरा पाषाण युग के बारे में। अ, उत्तर पूरा पाषाण मतलब या उच्च पूरा पाषाण, आप समझ पाए हैं। ठीक है, तो उत्तर पूरा पाषाण काल या उच्च पूरा पाषाण, बारह हज़ार ईसा पूर्व तक की बात कर रहा है कि इस युग के चित्र हरी और गहरी लाल रेखाओं के बनाए जाते थे। यानी पहले इसने बताया आपको शैल चित्रों के बारे में थोड़ी इंफॉर्मेशन दी, स्पेसिफिक हमारे देश के कौन से लोकेशन से मिल रहे हैं वो बताया, यूपी बिहार वाला रीजन हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश भारी संख्या में। फिर स्पेसिफिक हाईलाइट किया लोकेशन, जिसमें इसने उत्तराखंड के एक लोकेशन की बात की, उच्च पुरा पाषाण काल से संबंध रखता है, कश्मीर की बात की, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक नव पाषाण काल से संबंध रखता है, किस तरह की चित्रकारियां दिख रही है वो बात कर रहा है। फिर भीमबेटका की बात की, स्पेसिफिक इसको हाईलाइट किया, बताया मोर देन 500 जो हमें इस तरह की चित्रकारी वाले शैलाश्रय मिल रहे हैं। अब उत्तर पुरा पाषाण काल या उच्च पुरा पाषाण काल पर वापस आया और बोला उसने कि जो उच्च पुरा पाषाण काल जहां से हमें पहली बार चित्रकारी दिखाई दे रही है, जहां से शुरुआत हो रही है, वहां पर हमें दिख रहे हैं कि चित्र जो है हरी और गहरी लाल रेखाओं से बनाए जाते थे। ठीक है, अधिकांश चित्र ज्यामितीय आकृतियों से भरे हुए हैं, ज्यादातर चित्रों में हमें वही जियोमेट्रिकल स्ट्रक्चर दिखता है। कुछ धवन चित्र भी हैं, हरे चित्र नृतकों के और लाल चित्र शिकारियों के। ऐसा इन्होंने ऑब्जर्वेशन से पाया, जो इन्होंने ऑब्जर्व किया कि ज्यादातर जो चित्रकारियां हो रही थी स्टार्ट हुई तो हरे और लाल रेखाएं बनती हुई दिख रही हैं। और इन्होंने जब ऑब्जर्व किया तो इन्हें पता लगा कि जो हरे चित्र है वो नर्तक जो भी मनोरंजन कर रहे हैं उनके ऐसे हरे चित्र बनाते हुए दिख रहे हैं। ठीक है, और जो लाल चित्र है वो शिकारियों के दिख रहे हैं। शायद इनको लगता होगा कि भाई शिकार कर रहे हैं, ब्लड निकल रहा है, तो इस तरीके से उसको लाल से हाईलाइट करते होंगे। तो ये हमें एक कॉमन चीज दिखाई दी यहाँ पर। मध्य पाषाण युग की जो चित्रकारी है उसमें क्या मिल रहा है, तो मध्य पाषाण काल की जितनी चित्रकारियां हैं इसमें चित्रों की संख्या सबसे अधिक पाई गई थी। उच्च पूरा पाषाण काल में शुरुआत हुई, मध्य पाषाण काल में ऐसे चित्रकारियों की भरमार लग गई। ठीक है, इस अवधि में विषयों की संख्या कई गुना बढ़ गई। पहले हमें कुछ <coughs> सॉरी पहले हमें कुछ स्पेसिफिक ही दिखाई दे रहे थे, जैसे हमने देखा अभी कि ज्यादातर वो लोग अपना डेली रूटीन वाला दिखा रहे हैं या फिर पशु दिखा रहे हैं या फिर शिकारी का दिखा रहे हैं। बोल रहे कि जो विषय है ना, जिन सब्जेक्ट्स पर बना रहे हैं ये लोग चित्र, वो सब्जेक्ट्स के नंबर्स बढ़ जाएंगे कब, मध्य पाषाण काल में। और ऑब्जर्वेशन बढ़ी और ज्यादा वो एक्सप्रेस हुए और चीजों को गहराई से एक्सप्रेस कर पा रहे थे अपने पिक्चर्स के फॉर्म में, मगर चित्रों का आकार छोटा हो गया तथा शिकार के दृश्यों को प्रमुखता मिली। क्या चेंज आया है मध्य पाषाण काल की चित्रकारी में, तो उच्च पूरा पाषाण काल में तो जस्ट शुरुआत की थी, रेखाएं ज्यादा दिखाई दे रही हैं और बहुत बड़े बड़े चित्र दिख रहे हैं। बाद में इनको लगा कि अरे हमारे थोड़ी सी क्रिएटिविटी अच्छी हो चुकी है, तो अब हम छोटे सुंदर सुंदर चित्र बना सकते हैं, कम जगह पर ही अच्छे से उसको डिफाइन कर सकते हैं। ज्यादा इनके पास सब्जेक्ट्स आ चुके हैं।
और ज्यादा हम सब्जेक्ट्स की भरमार किस टाइप की देख रहे हैं, शिकारी, है ना, शिकार का महत्व बढ़ रहा है, तो बोल रहे हैं कि शिकार के दृश्य को ज्यादा प्रमुखता मिली है, या फिर ऐसा था कि जब ये शिकार करने जाते होंगे उसी समय तो ज्यादा एडवेंचर होता होगा ना, तो वो उसको ज्यादा एक्सप्लेन करते होंगे, अच्छा शिकार करने गए ये इंसिडेंट हो रहा है, ये इंसिडेंट हो रहा है, तो शिकार के दृश्य ज्यादा हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट, मध्य पाषाण काल के कलाकार जानवरों को चित्रित करना अधिक पसंद करते थे, तो जानवर, शिकार के दृश्य ये हमें इस समय भरमार दिखाई दे रही है, ठीक है। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, ओके, अगला बोल रहा है कुछ चित्रों में जानवरों को मनुष्य का पीछा करते हुए दिखाया गया है, वहीं कुछ में मनुष्य को जानवरों का पीछा करते हुए दिखाया गया है। तो ये बहुत कॉमन सी चीज है। आ, भाई जब आप शिकार कर रहे हो, आप जानवर को मारने जा रहे हो तो आप उनका पीछा कर रहे हो। कुछ में जानवर, भाई कुछ जानवर आपसे बलशाली है ना, अगर आप हाथी को आप पुचकार रहे हो, केले खिला रहे हो और हाथी जरा सा सूंड हिला एक बार, दौड़ के, मतलब ऐसा लगेगा सांस बाहर निकल गई, आत्मा आत्मा सब बाहर निकल गई, सारी निडरता खत्म, है ना, डर के हालत खराब हो जाएगी, दौड़ोगे तेजी से। तो कई में ऐसा होता है कि जानवर आपके पीछे पड़ जा रहा है, है ना, बहुत सारे ऐसे शिकारी जानवर होते हैं, शेर हो गए, अन्य जानवर हो गए जिनसे आपको खतरा हो जाता है। तो कई में ऐसा भी दिखा है कि मनुष्य डर है, और कई में जानवर और मनुष्य के बीच में सौहार्द और प्रेम का संबंध दिखाई दे रहा है ना, जैसे आजकल लोग बहुत सारे पेट्स रखते हैं, तो बस ऐसा ही जब आपको एहसास हो रहा है कि कोई जानवर है वो आपको कुछ नहीं कह रहा है, खरगोश हो गए, कुत्ते हो गए, बिल्ली हो गए, हिरन हो गए, उसमें उनके बीच में प्रेम भी, सौहार्द भी दिखाई दे रहा है। तो ऐसे बहुत सारे पिक्चर्स हमें मध्य पाषाण काल में मिलते हैं। यहाँ जानवरों को प्राकृतिक अवस्था में तथा मनुष्य को साज सज्जा के तरीके से प्रस्तुत किया गया है। नेचुरली जो जानवर जैसे दिख रहे हैं उसी फॉर्म में दिखाया जा रहा है, लेकिन जो मनुष्य है ना उसको साज सज्जा के फॉर्म में, जैसे नवपाषाण काल तक तो चीजें काफी चेंज हो रही थी, मध्य पाषाण काल में उसकी शुरुआत हुई थी, इसी वजह से उसको हम बोलते हैं ट्रांजिशन जोन, संक्रमण काल। तो वो जो ट्रांजिशन जोन था ना, वहां पर हम देखते हैं कि बहुत सारी ऐसी चीजें हो रही हैं, जैसे कि मनकों के गहने बनाते हुए, तो मनुष्य की जो साज सज्जा वाली अवस्था है वो दिखाई दे रही है, और जानवरों का जो रॉ फॉर्म है, नेचुरल फॉर्म है, वो हमें दिख रहा है इन पिक्चर्स में। स्त्रियों को कहीं कहीं पे निर्वस्त्र दिखाया गया और कहीं कहीं पे वस्त्र पहने हुए भी दिखाया गया। और वो समय क्या था आपको पता है, है ना, हम आदि मानव से मानव बन रहे हैं, तो कई जगह पे स्त्रियों को निर्वस्त्र दिखाया गया, कई जगह वस्त्र पहने हुए दिखाया गया, दोनों ही रूप में चित्रित किया गया मध्य पाषाण काल में। कुछ शैल चित्रों में मनुष्य और स्त्री और बच्चों को एक साथ दिखाया गया, यानी फैमिली वाला कंसेप्ट हमें मध्य पाषाण काल में दिख रहा है, और दिखे भी क्यों ना, नवपाषाण काल में तो प्रॉपर स्टेबिलिटी आ जाएगी ना, आप कृषक बन जाएंगे, आप पशुपालक बन चुके थे मध्य पाषाण काल में, वो और अच्छे से बन जाएंगे, आप एक जगह पे स्टेबल रहने लग जाएंगे, कुम्हारी सिस्टम आ जाएगा, सोसाइटी का स्ट्रक्चर पहली बार हमें नवपाषाण काल में दिखेगा। तो ट्रांजिशन जोन है मध्य पाषाण काल, वो आपको हल्का हल्का इंडिकेट करेगा। तो मध्य पाषाण काल के जो पिक्चर्स है उसमें हमें ये फैमिली वाला स्ट्रक्चर भी दिखाई दे रहा है, ठीक है। भीमबेटका के कलाकार अनेक रंगों का प्रयोग करते हैं मध्य पाषाण काल में, भर देते हैं गुफाओं को मध्य पाषाण काल में, उन रंगों में हाईलाइट कर रहा है, जैसे काला, पीला, लाल, सफेद, भूरा, हरा, ये जो कलर्स होते हैं, इनका यूज किया जा रहा है। लेकिन सफेद और लाल जो है, स्टार्ट से ही मैंने देखा लाल काला सफेद, तो सफेद और लाल जो है उनके पसंदीदा रंग थे जो ज्यादा हमें हाईलाइट होते हुए दिखाई देते हैं, ठीक है। अंग और रंजक द्रव्य विभिन्न चट्टानों और खनिजों को कूट पीस कर तैयार किए जाते थे। बोल रहे कि जो रंग होता था, जो द्रव्य होते थे, ये विभिन्न खनिजों को, मतलब आज तक कैसे वो सुरक्षित है, तो उसको जो बनाने का तरीका था, नेचुरल फॉर्म था, वही विधि है कि आज तक वो सुरक्षित है। तो और ये किसी भी आर्टिफिशियल नहीं, आर्टिफिशियल उनके पास था ही काम, वो तो सर्वाइवल वाला लाइफ था ना उनका। तो वो लोग चट्टान और खनिजों को ही कूट पीस कर उनमें नेचुरल कलर्स जैसे फ्लावर्स या फिर जो लीव्स वगैरह होती हैं उनको कूट पीस कर इस तरह के नेचुरल कलर्स बना रहे थे और वो आज तक सुरक्षित है। मौका मिलेगा देखेगा। लाल रंग गेरू से बनाया जाता था, हरा रंग कैल्सेडोमी नामक पत्थर की हरी किस्म से तैयार की जाती थी, सफेद रंग चूना पत्थर से बनाया जाता था। तो ये आपको नेचुरल सोर्स दिखा रहा है राइटर की। देखिए ये जो इसके नेचुरल सोर्स है ना, यहाँ से ये कलर बना रहा है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है और ये आज तक सुरक्षित है। उस समय से अगर मैं लाखों वर्ष की बात करूं, उच्च पुरा पाषाण काल भी अगर देखें तो आज से बारह हजार साल पहले की बात कर रहे हैं, तो बारह हजार साल कम थोड़ी हुआ, बारह हजार साल ही होगा ना, हाँ दस हजार साल वो, हाँ बारह हजार साल पहले की बात कर रहा है, वो भी उच्च पुरापाषाण काल की मैं बात कर रही हूँ। स्टार्ट तो वो पहले हो गया था तीस चालीस हजार साल, तो आज से पचास हजार साल पहले के चित्र सुरक्षित हैं, नेचुरल कलर्स हैं। आश्चर्य की बात तो ये कि हजारों साल पहले बनाए गए इन चित्रों का रंग हवा पानी की मार को झेलने के बाद आज भी बरकरार है। आप इमेजिन कर सकते हैं कि भाई जो भी बाहर शैल में चित्र बने हुए हैं, सीलन हो रहा है, हवा चल रही है, पानी चल रहा है, धूप हो रहा है, बहुत सारी चीजें, फिर भी वो आज तक है। तभी तो हमें एविडेंस के फॉर्म में मिला और तभी तो मैं पिक्चर्स दिखा पा रही हूँ, ये बिल्कुल एक्चुअल पिक्चर्स है जो गूगल से उठाई गई हैं, ठीक है। यहाँ कलाकारों ने अपने चित्र इन शैलाश्रय की सतह, दीवार और भीतरी छतों पर बनाए, पूरा भर दिया। जब आप रह रहे थे यहाँ भी बनाए, यहाँ भी बनाए, मतलब ऐसे गुफाएं रहती थी ना, दीवार तक, सॉरी छत तक पहुंच जाते थे, तो हर जगह भर दिया गया है। कुछ चित्रों वाली गुफाओं में लोग रहते थे, कुछ ऐसे भी हमें शैलाश्रय मिले हैं, सॉरी कुछ ऐसे भी हमें शैल मिले, गुफाएं मिली जिसमें लोग रहते नहीं थे, ठीक है। हालांकि लगता है हमें रहते नहीं थे, फिर उसमें क्यों जाके पिक्चर्स बना रहे होंगे, क्या पता उसमें कुछ रिलीजियस एक्टिविटी करते होंगे, इमेजिनेशन ही है या फिर प्रिडिक्शन ही है, क्योंकि अभी कुछ लिखा पढ़ी तो मिला नहीं है, उस समय की वीडियोग्राफी हुई नहीं है। तो ये जस्ट आर्कियोलॉजिस्ट जो थे उनकी ऑब्जर्वेशन थी और उन्होंने ऑब्जर्व करके बताया कि हर एक शैलाश शैल वाले जो जगह थी वहां से जो गुफा मिली, जरूरी नहीं सब में वो रहते थे, क्योंकि अगर वो रहते तो सॉरी अगर वो रहते तो वहां पे हमें उनके वो एक्टिविटी वाले एविडेंसेस तो मिलते ना, वो नहीं मिल रहे हैं, है ना। तो वो बोल रहे हैं कि शायद उन गुफाओं का यूज किया जाता होगा धार्मिक गतिविधि के लिए, लेकिन इस तरह के दो टाइप के हमें गुफाएं यहाँ पर दिख रही हैं। एक दिलचस्प बात यह है कि शैल कला के अनेक स्थलों पर अक्सर नए चित्र पुराने चित्रों पर बनाए जाते थे। पिक्चर्स के ऊपर पिक्चर्स बन गए हैं। ये कुछ स्पेसिफिक चीजें हाईलाइट कर रहा है, इसका ऐसा कुछ नहीं कि चैप्टर में कोई स्टोरी चल रही, नहीं, बस चैप्टर की इतनी स्टोरी थी कि बस आपको बता रहा है कि भैया ये जो शैलाश्रय हैं वो हमें दिख रहे हैं, कुछ स्पेसिफिक लोकेशंस है, यूपी बिहार, ये मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश वाला रीजन। फिर इसने बोला उच्च पुरा पाषाण काल के कुछ लोकेशंस बता दिए, नव पाषाण काल के लोकेशन बता दिए, मध्य प्रदेश का बता दिया कि उच्च पुरा पाषाण काल से मध्य पाषाण काल में भरे हुए थे। अब किस तरह के पिक्चर्स मिल रहे हैं उन सब के बारे में जानकारी दे रहे हैं, तो उसी में ये बोल रहा है कि किस तरह के नेचुरल कलर का यूज कर रहे हैं, क्या इनके सब्जेक्ट्स हो रहे हैं, सब्जेक्ट्स भी बढ़ जा रहे हैं मध्य पाषाण काल से। और फिर बोल रहा है कि ऐसे अनेक जगह पे हमें पिक्चर्स मिली है जहां पर एक ही पिक्चर के ऊपर दोबारा ड्रॉ कर दिया है। तो इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, अपनी अपनी सोच है। ये भी रीजन हो सकता है कि भाई बनाया उसको लगा होगा कि अब मेरे को कुछ और बनाना चाहिए, कुछ और चीजें, उसको अपनी ही रचना पर कुछ डाउट हुआ, नई रचना कर दी उसने, उसी के ऊपर ड्रॉ कर दिया। तो ऐसे बहुत सारे कारण हो सकते हैं। और बोल रहा है एक आपको फैक्चुअल डेटा बता रहा है कि भीमबेटका में कुछ ऐसे भी स्थान है जहां पर चित्रों के ऊपर चित्र, चित्र के ऊपर चित्र लगभग 20 परतें हैं जो एक दूसरे पर बनाई गई हैं। ठीक है, इन प्रागैतिहासिक चित्रों से हमें तात्कालीन मनुष्य हो गए, उनकी लाइफस्टाइल क्या हुआ करती थी, उनका खान पान, आदत, दैनिक गतिविधि, यहाँ तक कि उनके मन मस्तिष्क चिंतन में क्या चल रहा था, आपकी अभिव्यक्ति जो है, आपकी अभिव्यक्ति भी है वहां से शो हो जाता है। आ, मैंने बहुत सारे बच्चों को आ, आ, बच्चे मतलब इसलिए मैं बोल रही हूँ, जब मैं एग्जाम देती थी छोटी क्लास में, एट्थ में थे, सेवन्थ में थे, तो बहुत सारे ऐसे हमारे साथ के फ्रेंड्स होते थे जो लोग नई कॉपी लाते थे तो उसमें ओम लिख देते थे या जो भी अलग अलग रिलीजन को फॉलो करते थे उसके सिंबल्स डाल देते थे। कुछ बच्चे तो ऐसे थे कि जो पेपर मिलता था आंसर लिखने के लिए, जो कॉपी मिलती थी उस कॉपी में भी सबसे पहले यही भरते थे। तो बेसिकली वो क्या कर रहे हैं, उनकी अभिव्यक्ति ओम से अभिव्यक्ति कैसे, रिलीजियस सिंबल से अभिव्यक्ति कैसे, या दो ही चीज को दिखा रहा है, उसकी श्रद्धा या उसके डर को। एग्जाम में क्या दिखा रहा है, उसका डर दिखा रहा है, फियर दिखा रहा है, लिख दो भाई ओम, अंदर पूरा पेज खाली छोड़ दो, भगवान जी आके लिख डालेंगे या कोई तो चमत्कार करेंगे। तो बेसिकली ये जो चीजें होती है अगर आप इन्हें ऑब्जर्व करोगे, ये लोगों के सोच को दिखाता है। सोच मतलब वो डायरेक्टली नहीं डिफाइन करेगा, अगर आप समझोगे कि ये क्यों लिखा गया है तो उसकी श्रद्धा या उसका डर कुछ तो होगा ना उसमें। तो वही चीज है कि इन ये जो शैलाश्रय है इनमें जब ये चित्र पाए गए, इनको ऑब्जर्व किया गया, ऑब्जर्वेशन से पता लग रहा है कि ओ इस तरह की थिंकिंग थी, ये चल रहा था। और ऑब्जर्वेशन वो डायरेक्टली नहीं होती, इनडायरेक्टली होती कि क्या सोच रहे होंगे जो ये ये बना रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल एविडेंस था, क्योंकि हमें उस समय के बारे में लिखा पढ़ा कुछ नहीं मिला है, और प्लस इतने साल पुरानी बात है तो बहुत सारे एविडेंसेस नष्ट हो गए हैं, लेकिन ये आज तक बना हुआ है, तो ये काफी कुछ बताता है उस समय के समाज वगैरह के बारे में। तो ये था हमारा छोटा सा सेशन।
चैप्टर नंबर वन कंप्लीट हो गया है, आप लोग बुक को रीड कर लेंगे, कहीं कोई डाउट है तो आप पूछ लेंगे। फर्स्ट लेक्चर है, प्लीज एंड तक देखिएगा, सारे सेशंस को ज्वाइन करिए, एंशिएंट हिस्ट्री का भी जो पूरा प्लेलिस्ट है उसको फॉलो करिए। एग्जाम पास है, जब पढ़ोगे तभी कुछ समझ में आएगा, है ना। चार चैप्टर पढ़ के निकल लिए नहीं होगा उससे कुछ, ऐसे भागते रहोगे भागते रहोगे, परेशान हो जाओगे, फिर वही होगा फ्रस्ट्रेशन होके लास्ट में अरे एग्जाम नहीं निकल रहा है। तो इसलिए थोड़ा सा मन को मजबूत करो, पढ़ने का मन नहीं करता है, किसी का मन नहीं करता है, मेरा भी नहीं करता है, आप जैसे ही हैं हम भी, तो ऐसा सबको एंजॉय करना पसंद है। एंजॉय मीन्स कि बैठकर रीडिंग रीडिंग मार सकता है आदमी, कुछ कॉमिक्स हो, कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हो, लेकिन ये चीज़ें जो होती है ना वो आपको एक अच्छा इंसान बनाती है, आपकी नॉलेज बनाती है, चार लोगों के बीच में खड़े होने लायक बनाती है, ठीक है। ज्ञानी आदमी चार ज्ञान देके लगता है ना, ज्ञानी मतलब पान के नुक्कड़ पे नहीं बोल रही हूँ, ज्ञानी मतलब एक्चुअल जिनके पास नॉलेज है वो कुछ बातें करता है, आप अट्रैक्ट होते हैं, तो बेसिकली ये आपकी पर्सनैलिटी भी इंप्रूव करता है, ठीक है। और आपको पर्सनैलिटी इंप्रूव करके कहाँ जाना है, एडमिनिस्ट्रेशन में जाना है ना, तो आप इसको थोड़ा सा अब उस लेवल पर जाइए, अपना एक रीडिंग स्किल डेवलप करिए कि हाँ मुझे पढ़ना है, मुझे ठहराव लाना है। नहीं भी पढ़ने का मन कर रहा है, वीडियो लग रही है एक घंटे के, अरे कौन देखेगा एग्जाम टाइम में, ऐसा नहीं, नहीं मन कर रहा है तो भी आपको करना है, क्योंकि आगे भी आपको यही काम करना है। आप आईएएस बन जाते हैं, आईपीएस बन जाए, कोई भी अधिकारी बन जाए, आपको यही पेपर वर्क ही करना है, उसमें पूरा पढ़ना होगा, बहुत सारी चीजें आएंगी, साइन करना होगा, उसके पहले पढ़ोगे कि ऐसे कर दोगे, तो पढ़ने का काम आपका आगे भी है और अभी आपको सिखाया जा रहा है, तो थोड़ा सा पेशेंस भी इससे आता है कि एक घंटा डेढ़ घंटा की वीडियो अगर आप देख पा रहे हो, दो घंटे तीन घंटे की, तो आप सोचो आपके अंदर एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिटीज है, आपके अंदर वो ठहराव है, पेशेंस है इतना कि आप रुके हुए, बीच में स्किप नहीं कर रहे हो, या अगर आपने पूरी प्लेलिस्ट फॉलो नहीं की हुई है, दो वीडियो के बाद आप भाग जा रहे हो, चार वीडियो के बाद आप भाग जा रहे हो, तो आप समझ जाओ कि आपके अंदर पंक्चुअलिटी नहीं है। तो पंक्चुअलिटी लाने के लिए आपको पूरी प्लेलिस्ट फॉलो करना होगा। तो जब आप इन चीजों को कर रहे हैं ना, एक्चुअली आप पढ़ाई नहीं, आप एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर बनने के लिए तैयार हो रहे हैं। पेशेंस लेवल लाना, रीडिंग स्किल डेवलप करना, टाइम मैनेज करना, यही तो आपको आगे करना है, जो आप अपनी इस आ, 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 पढ़ाई के दौरान सीख जाते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर लगा है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दीजिए, और जो भी मैंने आज कुछ क्वेश्चंस करे उनका आंसर भी दीजिए, मैं हर एक कमेंट को पढ़ती हूँ, ठीक है। तो चलिए फिर आज के सेशन को यहीं रोकते हैं, मिलते हैं नए सेशन में कुछ और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक, तब तक अपना ध्यान रखिए, रिवीजन करते रहिए। Thank you.